नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे मध्य प्रदेश भोज ओपन यूनिवर्सिटी द्वारा अगर आप घर बैठे ग्रेजुएशन एवं पोस्ट ग्रेजुएशन का कोर्स करना चाहते हैं तो यहाँ पे इसके ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो चुके हैं, जिसमें हमने ग्रेजुएशन से संबंधित जानकारी पहले बता दी है। अब यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर आप किसी भी प्रकार का कोर्स करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपना ऑनलाइन आवेदन कहाँ से और कैसे कर सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दें कि आवेदन कब से कब तक होंगे और इसमें कितना फीस पेमेंट आपको लगेगा किस कोर्स के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं या फिर हम मुख्य वेबसाइट पर चलते हैं और यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और नीचे चलेंगे। यहाँ पे आप देख पाएंगे ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के जो आवेदन हैं वो यहाँ पे चल रहे हैं। अभी ग्रेजुएशन के लिए जो प्रोसेस थी जो 12 जनवरी 2024 से स्टार्ट हुई थी और 31 जनवरी 2024 तक चलने वाली है, जिसमें बीए, बीएससी, बीकॉम के जो समस्त सब्जेक्ट हैं फर्स्ट ईयर के, उनके आवेदन यहाँ पे हम पहले बता चुके हैं कि कैसे आपको जो है स्टेप बाय स्टेप आवेदन करना है। इसके साथ ही जो छात्र छात्राएं पोस्ट ग्रेजुएशन का कोर्स करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में उनको जो है कौन कौन से कोर्स और आवेदन कैसे करना है इसकी जानकारी बता देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म पीजी कोर्स का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, जिसमें जुलाई सेशन 2023 के अंतर्गत आप यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। 15 फरवरी 2024 इसकी लास्ट डेट है। 4 अक्टूबर 2023 से आवेदन प्रारंभ हुए थे, लेकिन इसमें अभी सभी सब्जेक्ट ओपन नहीं हो पाए थे, लेकिन आज से जो है यहाँ पर सभी सब्जेक्ट ओपन हो चुके हैं और 15 फरवरी 2024 तक आपके जो आवेदन है वो चलने वाले हैं। यहाँ पे फीस की बात करें तो फीस कितनी लगेगी, तो यहाँ पे जो पोस्ट ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट हैं आप यहाँ देख पाएंगे, जिसमें अगर आप एमबीए करना चाहते हैं तो आपको नौ हज़ार रुपये का शुल्क भुगतान करना होगा। इसके साथ अगर आप एमकॉम का कोर्स करना चाहते हैं तो छियासठ सौ रुपये। इसके साथ आप जो और भी कोर्स दिए गए हैं, एमए हिंदी, एमए राजनीति, एमए अर्थशास्त्र, एमए समाजशास्त्र, एमए इतिहास, इन सभी के लिए आपको छः हज़ार छः सौ रुपये का शुल्क भुगतान करना है। एमए भूगोल के लिए आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये का शुल्क भुगतान करना है। एमएसडब्ल्यू करना चाहते हैं तो नौ हज़ार रुपये का शुल्क लगेगा। इसके बाद अगर आप एमएससी करना चाहते हैं तो एमएससी भौतिक, रसायन और गणित में आपको नौ हज़ार रुपये का शुल्क भुगतान करना होगा। इसके साथ साथ एमएससी जंतु विज्ञान और एमएससी वनस्पति विज्ञान के लिए भी नौ हज़ार का शुल्क यहाँ पर आपको लगेगा। इसके साथ ही अगर कोई ग्रेजुएशन कोर्स करना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन कोर्स के लिए भी फीस दी गई है। तो इस पीडीएफ की डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से डायरेक्ट ही आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके फीस देख सकते हैं, या फिर फॉर्म फिल करेंगे तो वहां भी आपको आपकी फीस की जानकारी मिल जाएगी। अब यहाँ पे आपको आवेदन कैसे करना है तो यहाँ पे सबसे पहले बता दें, यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है हम इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
अब यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन जो है आपका दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से, यानी प्राइवेट, यानी आप घर बैठे ही आप जो है अपना कोर्स कर सकते हैं। केवल आपको एग्ज़ाम देने के लिए जो है आपको हर वर्ष जो है एग्ज़ाम सेंटर जाना होगा, बाकी आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा इसका जो लाभ है वो सर्विस या जॉब करने वाले जो आवेदक होते हैं या जो स्टूडेंट हैं जो कोई और काम करते हैं या कोई और पढ़ाई कर रहे हैं, तो वो यहाँ पे ये कोर्स कर सकते हैं। इसका जो फीस है सामान्य है, सभी कॉलेज के हिसाब से इसका जो फीस है आपको लगेगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको प्रोग्राम सेलेक्ट करना है जिस प्रोग्राम में आप एडमिशन लेना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप एमबीए करना चाहते हैं या फिर आप एमलिब करना चाहते हैं या एमबीए, एमबीए करेंगे, एमएसडब्ल्यू करेंगे। इसके बाद अगर आप एमए करना चाहते हैं किसी भी सब्जेक्ट से, आप यहाँ देख सकते हैं एमए इंग्लिश से है, economics, Hindi, history, political science, sociology, geography. इसके साथ ही यहाँ पे जो आपका एमएससी के सब्जेक्ट हैं botany, chemistry, mathematics, physics, zoology. तो यहाँ पे आपको जिस भी सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएशन करना है उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे जैसे कि इंग्लिश से एमए करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम इंग्लिश कर सकते हैं, या फिर आप एमएससी करना चाहते हैं तो एमएससी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम ब्रांच सेलेक्ट करेंगे तो ब्रांच सेलेक्ट में आप देख सकते हैं इस टाइप से आएगा, या फिर हम अगर एमएससी करेंगे तो हम एमएससी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन की क्वालिफिकेशन इन्फॉर्मेशन देनी होगी। यहाँ पे आपको सेंटर सेलेक्ट करना है तो इतने सेंटर यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पे अगर आप कोई और, यानी जो आपका इंग्लिश सब्जेक्ट है वो इतने ही सेंटरों में यहाँ पे आपके एग्ज़ाम हो पाएंगे। लेकिन अगर आप कोई और जो है कोर्स सेलेक्ट करते हैं, जैसे कि हम एमएससी सेलेक्ट करते हैं मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स से, तो यहाँ पे आपका जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पे आप देख पाएंगे। लेकिन आपके जो यहाँ पे सेंटर हैं, यहाँ पे सभी सेंटर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आप जिस भी आपके नज़दीकी सेंटर में जाकर अपना जो आवेदन करना चाहते हैं वहाँ पे जमा कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम जैसे कि हमारा सेंटर सेलेक्ट करते हैं, फिर यहाँ पे हमारे कॉलेज खोलेंगे, हम किसी एक कॉलेज को सिलेक्ट करेंगे। जिस कॉलेज को आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे उसी कॉलेज में आपके एग्ज़ाम होंगे और उसी कॉलेज में आपके डॉक्यूमेंट्स जमा होंगे और वहीं पे आपकी आपको मार्कशीट मिलेगी। तो सभी प्रक्रिया वहीं से होगी। तो आप ऐसा कॉलेज सेलेक्ट करें जहाँ पे आपका आना जाना बिल्कुल सरल हो, कोई प्रॉब्लम आपको ना जाए। इसके बाद यहाँ पे आप से पूछा जाता है कि आपने जो है पहले भोज यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट रहे हैं, तो यहाँ पे आपको नो कर देना है, अगर रहे हैं तो यस करेंगे। इसके बाद योग्यता का विवरण देना है। यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन की जो जानकारी है वो भरनी है। तो ग्रेजुएशन की जानकारी में आपसे पूछा गया इसके पहले आपने क्या किया है और कौन सी यूनिवर्सिटी से किया है। तो हमने जो ग्रेजुएशन किया है, ग्रेजुएशन में हमने जो है जिस भी यूनिवर्सिटी से किया है उनका नाम यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा किसी और अदर स्टेट की यूनिवर्सिटी से किया है तो अदर यूनिवर्सिटी के ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं। अन्यथा इनमें से जो भी यूनिवर्सिटी आप से आपने ग्रेजुएशन किया है उसे आप सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको रोल नंबर लिखना है, जो भी यूनिवर्सिटी का आपका रोल नंबर है। यहाँ पे पासिंग ईयर लिखना है, जिस ईयर में आपने कक्षा यानी ग्रेजुएशन पास किया है, कंप्लीट किया है। तो यहाँ पे जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारा तेईस में कंप्लीट हुआ है तो हम यहाँ पे तेईस सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका स्ट्रीम यहाँ पे नहीं खुल रहा है, लेकिन अगर आप यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी आपकी यहाँ पे दी गई है उस यूनिवर्सिटी के हिसाब से आपको यहाँ पे ये छोड़ देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको कितने नंबर आपके जो है यहाँ पे मैक्सिमम है, तो यहाँ पे आपको 2000 का पेपर हुए थे, टोटल आपका जो है 2000 है और 1600 आपको नंबर मिले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाइप से आपको इन्फॉर्मेशन भर देनी है। यहाँ पे टोटल जो आपके तीन वर्ष के नंबर हैं वो यहाँ पे लिखना है और टोटल आपको मिले नंबर हैं वो यहाँ पे इतने लिखना है। इसके बाद यहाँ पे हम आगे चलते हैं। यहाँ पे आपको सेल्फ लर्निंग मटेरियल में आपको यस कर देना है। यस कर सकते हैं, यानी आप स्वयं जो है मटेरियल लेकर पढ़ेंगे तो यहाँ पे आप यस कर दें, अगर नहीं करना है तो आप नो भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपका जो है एबीसी आईडी आपको बनाना है। एबीसी आईडी के लिए आप जो है डिजिटल लॉकर पर जाकर एबीसी आईडी में जो है इन्फॉर्मेशन भर के एबीसी आईडी बना लें। उसके बाद आपको एबीसी आईडी यहाँ पे लिखना है। एबीसी आईडी आप डिजिटल लॉकर के माध्यम से बना सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको मीडियम में हिंदी इंग्लिश सेलेक्ट करना है। ये इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद यहाँ पे हमें व्यक्तिगत विवरण देना है। व्यक्तिगत विवरण में आपको यहाँ पे आवेदक का नाम लिखना है। एग्जाम्पल के लिए हम इस टाइप से नाम लिख लेते हैं, जो भी इनका नाम है। इसके बाद यहाँ पे लास्ट नाम में इनका कास्ट लिखना है, जाति लिखना है। इसके बाद यहाँ पे हिंदी में इनका नाम लिखना है, जो भी हिंदी में इनका नाम है। तो इनका जो भी नाम है हिंदी में हम वो यहाँ पे इस टाइप से लिख देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे, जो भी इनकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पे लिख लेना है। इसके बाद यहाँ पे जेंडर में मेल फीमेल जो भी है सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे विवाहित अविवाहित वो भी लिखना है। इसके बाद यहाँ पे इनके पिता का नाम लिखना है, जो भी इनके पिता का नाम है वो आप यहाँ पे टाइप करेंगे। तो इस टाइप से आपको इनके पिता का नाम लिख लेना है। इसके बाद इनकी माता का नाम जो भी है वो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे category S C S T O B C general जो भी है आप यहाँ पे लिख सकते हैं। इसके बाद फिर से हम दोबारा नीचे चलेंगे और यहाँ पे आपको इंडिया सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आप अगर किसी प्रकार से विकलांग हैं तो यस कर सकते हैं, अन्यथा हम इसे नो कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको आपका धर्म सेलेक्ट करना है, जो भी आपका यहाँ पे धर्म है। जैसे कि हमारा ये हिंदू है, हम हिंदू सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद एरियन में आपको जो है ग्रामीण क्षेत्र से है तो रूरल सेलेक्ट करना है और शहरी क्षेत्र से तो अर्बन सेलेक्ट करना है। हम ग्रामीण से तो ग्रामीण सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद एम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयड की जानकारी पूछी जाती है। अगर आप किसी प्रकार की सर्विस करते हैं, जॉब करते हैं तो यहाँ पे आप एम्प्लॉयड लिख सकते हैं, अन्यथा हम अनएम्प्लॉयड लिख देते हैं। अनएम्प्लॉयड लिखने के बाद यहाँ पे अगर आप एम्प्लॉयड लिखेंगे तो गवर्नमेंट, प्राइवेट और अदर की इन्फॉर्मेशन आपसे पूछी जाती है, लेकिन आप अनएम्प्लॉयड लिखेंगे तो यहाँ पे आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस लिखना है, जो भी आपका एड्रेस है वो आप यहाँ पे लिख दें। एड्रेस लिखने के बाद इस टाइप से एड्रेस लिखने के बाद जो भी आपका एड्रेस है और इस कॉपी के ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपकी जानकारी ऑटोमेटिक आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे संपर्क डिटेल में आपको आपका मोबाइल नंबर लिखना है। मोबाइल नंबर के बाद अगर आपका मोबाइल नंबर व्हाट्सएप पे है तो यहाँ पे इस ऑप्शन में टिक कर देना है। इस ऑप्शन में टिक करने के बाद हम नीचे चलते हैं, दोबारा से वहीं पहुँचेंगे। यहाँ पे आपको अपना दूसरा मोबाइल नंबर लिखना है, जो भी मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे आप लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अगर ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी टाइप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है नो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ में आप वोटर आईडी कार्ड या फिर आप अपना पैन कार्ड या आधार कार्ड लगा सकते हैं। गवर्नमेंट अप्रूव्ड आईडी कार्ड में आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, जो भी आपका आधार कार्ड नंबर हो। इसके बाद यहाँ पे आपको वोटर आईडी कार्ड है तो यस करें, नहीं है तो नो कर दें। इसके बाद यहाँ पे बैंक डिटेल में आपको आपके बैंक का जो इन्फॉर्मेशन है वो भरना है। सबसे पहले बैंक का नाम भरना है, तो आपका जो भी बैंक का नाम है, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए एस बी आई लिख देते या जो भी बैंक ऑफ बड़ौदा या जो भी है वो लिख दें। यहाँ पे बैंक होल्डर का नाम लिख दें, जिस भी कैंडिडेट के नाम से बैंक अकाउंट है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर लिखना है, I F S C code लिखना है। ये इन्फॉर्मेशन फिल कर लेने के बाद आपको क्या करना है, शो पेपर डिटेल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपके जितने भी पोस्ट ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट होंगे वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएंगे। आप देख सकते हैं ये सब्जेक्ट यहाँ पे आ चुके हैं। अब यहाँ पे आपको कोई दो सब्जेक्ट दिए गए हैं, इनको आपको टिक करना है। तो यहाँ पे आप जो है यहाँ पे सब्जेक्ट चेक कर लें, ये सब्जेक्ट सही है तो आप इन ऑप्शन पर आप टिक करेंगे। टिक करने के बाद हम आगे चलते हैं। यहाँ पे आपको शो फीस डिटेल का ऑप्शन दिखेगा। इस फी, फीस के डिटेल के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपको फीस दिख जाएगी, कितनी फीस लगनी है। नौ हज़ार रुपये टोटल कोर्स फीस है, तीन सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस है, छप्पन रुपये पोर्टल चार्ज है, यानी नौ हज़ार तीन सौ छप्पन रुपये आपको यहाँ पे पे करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में दसवीं की मार्कशीट लगाना है, यहाँ पे ग्रेजुएशन की मार्कशीट लगाना है, टिक कर देना है। अगर आपके पास निवास प्रमाण पत्र है तो इस पर क्लिक कर देना है, कास्ट सर्टिफिकेट है तो इस पर टिक कर देना है। ये चारों टिक करना है। इसके बाद यहाँ पे फोटो अपलोड में क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद हमारा जो फोटो है इस टाइप से हम इस इस टाइप से आपको फ़ोटो अपलोड करना है। एग्जाम्पल के लिए हम आपको एक फ़ोटो बताते हैं। इस टाइप से आपको फ़ोटो और सिग्नेचर एक ही पेज में अपलोड करना है। इस टाइप से फ़ोटो अपलोड करेंगे और आगे चलने के बाद यहाँ पे आपको आपकी मार्कशीट स्कैन करनी है, जो कि आप ग्रेजुएशन की मार्कशीट का जो लास्ट मार्कशीट है आपका वो आप 200 के बी में कम यहाँ पे अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फिर आपको यहाँ पे जो है अपना कैप्चा कोड लिखना है। कैप्चा कोड लिखने के बाद आपको सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका आवेदन नेक्स्ट प्रोसेस पर पहुंचेगा। वहां आपको आवेदन चेक करके जो है फीस पेमेंट करना है। फीस पेमेंट आप ऑनलाइन किसी भी तरीके से कर सकते हैं। ऑनलाइन फीस पेमेंट करने के बाद आप अपना रसीद प्रिंट करेंगे।
और उसकी जो है आपको तीन प्रतियों में यानी चार प्रतियों में फ़ोटोकॉपी करना है, समस्त डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी करना है। और आपने जो सेंटर ऊपर सेलेक्ट किया है एग्ज़ाम एग्ज़ाम के लिए कॉलेज जो सेलेक्ट किया है उस कॉलेज में जाकर आपको तीन प्रतियों में जो है अपना जो आवेदन है वो वहाँ पे जमा करना है और एक प्रति आपको स्वयं रख लेना है। इसके बाद की जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो आपको आपके जो सेंटर आपने सेलेक्ट किया है वहाँ से पूरी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं, कमेंट के माध्यम से हेल्प करने का पूरा प्रयास करेंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।